जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद कंपटीशन Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। छात्रों, आप स्क्रीन में जिन्हें देख रहे हैं उन्हें तो आप भली भांति जानते होंगे। हमारे पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम साहब, इनका कथन है, महान सपने देखने वाले के महान सपने हमेशा पूरे होते हैं। इसी निरंतरता, इसी मेहनत और इसी दृढ़ संकल्प के साथ आप अपनी तैयारी जारी रखिए और इस प्रश्न सत्र को कंटिन्यू करते रहिए। छात्रों, जैसा कि प्रश्न सत्र के बारे में अगर अच्छे से डिटेलिंग और ज़्यादा डिटेलिंग चाहते हैं आप, तो आप पहले वीडियो को जाके बेहतर तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा समय ना लेते हुए हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल की जो दक्षिण भारत की नदियों से प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को आइए हम इस प्रकार करते हैं। आइए, हमारा सब्जेक्ट चल रहा है भारतीय भूगोल, अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र के अंतर्गत चल रहा है हमारा दक्षिण भारत में जितनी भी नदियां बहती हैं उन नदियों से प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं उसे हम देखेंगे। आइए छात्रों, पहला प्रश्न है हमारा, कूट पे आधारित प्रश्न आजकल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले इस प्रकार से देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट रख के या वीडियो रोक के देख सकते हैं। छात्रों, कूट पे आधारित जितने भी प्रश्न, कथन पे आधारित जितने भी प्रश्न आते हैं उन्हें भी करना, उन्हें भी प्रैक्टिस करना हमें अनिवार्य है, क्योंकि प्रश्न का नज़रिया जो है पूछने का अब अलग हो गया है, ठीक है। तो आइए प्रश्न देखते हैं कुछ इस प्रकार से। कथन ए है, पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती, ठीक है। तो देखिए, अगर हम नक्शे में चले भारत के, ठीक है, ये रहा, ठीक है, तो याद रखिएगा ये रहा आपका पश्चिमी घाट, ये वाला क्षेत्र, और ये वाला क्षेत्र आपका हो गया पूर्वी घाट, ठीक है। यहाँ बताया था मैंने, प्रश्न कराया था कि नीलगिरी पर्वत श्रृंखला से पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट एक दूसरे से मिलते हैं, ठीक है। तो पश्चिमी घाट के पर्वत डेल्टा का निर्माण नहीं करते। याद रखिएगा, पश्चिमी घाट की जितनी भी नदियां हैं वो एस्चुरी या आपका खाड़ी का जो है आपका खाड़ियों में बहते हैं, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। और जो पूर्वी घाट की जितनी नदियां हैं वो डेल्टा का निर्माण करती हैं, लेकिन उसका भी एक अपवाद है कि दामोदर नदी जो है, ठीक है, यहाँ ज़्यादा बड़ी बन गई है नदी, ठीक है, हुगली नदी की सहायक नदी है दामोदर नदी, ये सिर्फ और सिर्फ ये नदी जो है ये जो आपका खाड़ी में बहती है, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है हमें, ठीक है, इतने तथ्य हमें इससे याद रखना है, कूट पे आधारित प्रश्न है। तो आइए देखते हैं, प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरा है आपका कारण पूछता है, ठीक है, रीजन है इसका, वे छोटे मार्ग से तीव्र गति से कड़ी कठोर चट्टानों के ऊपर से प्रवाहित होती, बिल्कुल सही है, ठीक है, खाड़ियों से बहती है, दो चट्टानों के बीच में खाड़ियाँ होती है, उस खाड़ियों से बहती है, ठीक है, तो ये सही होगा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा छात्रों, यहाँ देखें ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर एक की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही है, तो आगे बढ़ते ही नहीं। तो इस प्रकार से प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ए। ठीक है, आगे भी देख सकते हैं हम कुछ इस प्रकार से कि ए तथा आर दोनों सही है, किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। बिल्कुल ए आर दोनों सही है, लेकिन आर व्याख्या कर रहा है ना ए की, तो इस प्रकार से हमें अपना अप्रोच रखना है। ठीक है, ए सही है परंतु आर गलत है, आर गलत है ही नहीं। ठीक है, उसके बाद ए गलत है परंतु आर सही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, तो क्या है हमारा आंसर ए। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें प्रश्न करना है और देखिए ये कितनी बार परीक्षाओं में पूछा गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, ये नक्शा है, उसके बाद फिर से ये कूट पे आधारित प्रश्न है। ठीक है, आइए देखिए कथन पे आधारित प्रश्न, कथन एवं कारण। ओके, प्रायद्वीपीय भारत की सभी प्रमुख नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, परंतु नर्मदा तथा तापी यानी ताप्ती नदी अरब सागर में गिरती है। बिल्कुल सही है। ठीक है, अब आर कारण है, इसका रीजन है, नर्मदा और तापी नदियां विभ्रंश घाटी होकर बहती हैं। बिल्कुल सही है, ये भी सही है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। ए तथा आर दोनों सही है, बिल्कुल, तथा आर और आर ए की सही व्याख्या करता है, बिल्कुल सही है, आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। तो कुछ इस प्रकार से ये सिमिलर प्रश्न रहा। ठीक है, लेकिन प्रश्न पूछने का नजरिया अलग था। ठीक है, प्रश्न में जो है शब्द का प्रयोग अलग किया गया था, तो इस प्रकार से हम इसे समझ सकते हैं। आइए ज़्यादा समय न लेते हुए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी घाटी भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है? ये नदी होगा, ठीक, इस प्रकार से भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है। ठीक है, तो आइए देखते हैं। तापी, कृष्णा, महानदी, गोदावरी, ये सब डेल्टा बनाने वाली है, ये भ्रंश घाटी से नहीं बहती। ठीक है, ये पूर्व की ओर प्रवाहित होती है। तो तापी नदी जो है आपका भ्रंश घाटी से बहती है। ठीक है, तो इसका आंसर ये होगा। देखो कितने बार पूछा है परीक्षाओं में। आगे बढ़ते हैं, आइए, यहाँ दिख रहा है आपको ताप्ती नदी, ठीक है, ये दिख रहा है। ठीक है, तो ये खंबात की खाड़ी वाले एरिया में गिरता है, तो आपका इस प्रकार से याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। कौन सी नदी रिफ्ट घाटी या भ्रंश द्रोणी से होकर बहती? उसी प्रकार का प्रश्न है, लेकिन ऑप्शन देखिए इसका, नर्मदा, ब्रह्मपुत्र, गंगा या कृष्णा। ब्रह्मपुत्र गंगा के साथ डेल्टा बनाती है, कृष्णा दक्षिण भारत वाला नदी है, ये भी डेल्टा का निर्माण करती है, गंगा ये भी डेल्टा का, सुंदरवन, इन दोनों सुंदरवन का निर्माण करते हैं दोनों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नर्मदा नदी। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते, आइए कुछ इस प्रकार से यहाँ दिखाई दे रहा है, भारत की निम्नलिखित नदियों में कौन सा पश्चिमी घाट से नहीं निकलती? ठीक है, तो याद रखना है हमें, पश्चिमी घाट से गोदावरी निकलती, बिल्कुल कावेरी निकलती है, कबान निकलती है, लेकिन ताप्ती नदी निकल नहीं निकलती, ये आपका मध्य प्रदेश से निकलती है। ठीक है, तो इसे याद रखना है। आगे बढ़े, ये दिख रहा है आपको ताप्ती नदी, ये मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र, ठीक है, यहाँ से निकलती है और आपका खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न नंबर छः हमारा, कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो याद रखना है सह्याद्री में नहीं है, ब्रह्मगिरी की पहाड़ी बिल्कुल यही सही है, ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से आपका कावेरी नदी का, और ब्रह्मगिरी का पहाड़ी कहाँ है? कर्नाटक में स्थित है, याद रखना है, कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से कावेरी नदी का उद्गम स्थल होता है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न नंबर सात है, निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण दक्षिण की गंगा कहा जाता है? हाँ ये प्रश्न जो है यूपीपीएससी प्री 2015 में पूछा था। आंसर जो है इसका कावेरी नदी को लिया गया है। ये कैसे हो गया जी? ठीक है, यहाँ देखते हैं। ठीक है, कावेरी नदी लिया है, लेकिन गोदावरी को दक्षिण भारत की गंगा एनसीईआरटी में लेता है तो कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे कि हम लोगों ने एक बार और प्रश्न किया था एनसीईआरटी से रिलेटेड, भारत का भौगोलिक विभाजन चार प्रकार से, वैसे ही जो है इसमें आपका विभाग ने प्रश्न सॉरी उत्तर लिया है कावेरी नदी। तो गोदावरी नदी जो है वो आपका बूढ़ी गंगा के नाम से भी प्रसिद्ध है और एनसीईआरटी में जो है गोदावरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर आपका कौन सी है? गोदावरी नदी। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। नक्शा कुछ अभी काम का नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन एट है, नीचे चार नदियों के नाम दिए हैं, लंबाई के दृष्टिकोण से इन नदियों का घटता हुआ क्रम सबसे लंबी नदी, सबसे लंबी से आरंभ करके सबसे छोटी। ठीक है, तो मालूम है ये कितना हो गया आपका चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। ठीक है, उसके बाद है आपका कृष्णा नदी। ठीक है, कृष्णा नदी है आपका चौदह सौ लगभग किलोमीटर। फिर नर्मदा तेरह सौ दस किलोमीटर हमेशा होता है और ये आठ सौ अंठावन किलोमीटर। ठीक है, तो क्या होगा इसका, तीन दिख रहा है किसी में, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, सीधा उसी के हिसाब से मार सक क्वेश्चन बना सकते थे आपका। तीन हो गया, फिर उसके बाद दो है, फिर उसके बाद आपका चार है और उसके बाद महानदी। इस प्रकार से प्रश्न बनाया जाता है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक नौ है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती? कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती? आइए देखिए, ताप्ती बनाती है, नर्मदा बनाती है, मांडवी बनाती है, लेकिन महानदी नहीं बनाती। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये जो आपका ताप्ती नर्मदा है ना, ऐसे याद रख सकते हैं। आइए अगला देखते हैं प्रश्न, क्वेश्चन नंबर टेन, प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आपका गोदावरी नदी। ठीक है, ठीक है, पेनिनसुलर प्लेटू। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत का दूसरा बड़ा नदी बेसिन, भारत का दूसरा बड़ा नदी बेसिन कौन सा है आपका? तो आपका गोदावरी बेसिन, याद रखना है। पहला कौन सा है? गंगा नदी अपवाह तंत्र। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये गोदावरी नदी यहाँ दिख रही है, ये पूरा एरिया जो है गोदावरी नदी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। छत्तीसगढ़ में इंद्रावती भी इसकी सहायक नदी है। ठीक है, छत्तीसगढ़ दक्षिण छत्तीसगढ़ की आपकी गंगा कहलाती है, जीवन रेखा कहलाती है। ठीक है, तो उस प्रकार से ऐसे प्रश्न को करते जाना है। प्रश्न नंबर बारह है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है? ठीक है, तो देखिए सीधी बात, गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी गिरती है। ठीक है, इस प्रकार से सेंस रखना है। अब कौन सी बंगाल की खाड़ी में गिरती है और कौन आपसे आपका अरब अरब सागर में गिरती है, तो उस प्रकार से हमें सेंस लगा के बनाना है। ठीक, महानदी, कृष्णा तथा कावेरी बिल्कुल सही है। लूनी, नर्मदा तथा ताप्ती, ठीक है, नर्मदा ताप्ती के बारे में तो पढ़े। लूनी जो है वो आपका राजस्थान से निकलती है और आपका इस इसका जो है प्रथम चरण मीठा होता है और अंतिम चरण जो है खारा होता है। इस प्रकार से अभी क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं।
तो क्या होगा इसका आंसर? आंसर तो बताया नहीं। हाँ, आंसर तो बता दिया कि आपका बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ए और बी दोनों इसका आंसर सही हो जाएगा। क्षमा चाहूँगा, ठीक है, जल्दी जल्दी मैं आगे बढ़ गया था, ठीक है। प्रश्न सत्र प्रश्न सत्र की तरह किया जाए ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं और पूछे जा सकते हैं उन सब भी प्रश्नों का संकलन है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, दामोदर जिसकी सहायक नदी वह है, याद रखना हुगली नदी की सहायक नदी है दामोदर नदी, ठीक है। और हुगली नदी से याद रखना है पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता हुगली नदी पर स्थित है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर दिख रहा है आपको ये दामोदर नदी बड़ी बन गई है, यहाँ क्षमा चाहूँगा, लेकिन आपका हुगली नदी की सहायक नदी कौन सी है आपकी दामोदर नदी। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दामोदर नदी से हमेशा प्रश्न पूछता ही है, गोदावरी नदी, दामोदर नदी, ये सबसे प्रश्न हमेशा देखने को आपको मिलेगा, ठीक है। दामोदर नदी निकलती है, कहाँ से निकलती है? दामोदर निकलती नदी निकलती तिब्बत से, छोटा नागपुर पठार से, नैनीताल के पास से, सोमेसर पहाड़ी पश्चिम ढाल से, छोटा नागपुर पठार झारखंड वाले एरिया से ये निकलती है, ठीक है। कितने बार पूछा है देखो, आगे बढ़ते हैं हम। क्वेश्चन फिफ्टीन, निम्नलिखित में से किस नदी के ऊपरी मार्ग में मीठा जल तथा जल का परंतु निचले भाग में खारे जल का प्रवाह मिलता है? ठीक है, ऐसा प्रश्न मैंने कहा था ना कि मिलेगा आपका, तो ये वही लूनी नदी है जो राजस्थान के अजमेर जिले से निकलती है आपका, और अजमेर जिले से, हाँ अजमेर जिले से निकलती है, और ये आपका अरावली पर्वत श्रृंखला वाले क्षेत्र से निकलती है लूनी नदी, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है इसका, तो लूनी नदी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए, ये रही लूनी नदी, ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर सोलह है, निम्न नदियों में से कौन अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है? याद रखिएगा ये प्रश्न ये कम ही लिखाया हुआ है, कई एग्जाम में पूछा गया है, वन डे एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, याद रखिएगा। कोसी नदी भारत, सॉरी बंगाल का शोक कहा जाता है इसे, बाढ़ग्रस्त रहता है इसके क्षेत्र हमेशा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग का सही उत्तर चुनिए। ओके ठीक है, नदियां और उसकी सहायक नदियां, ठीक है। आइए देखते हैं, कृष्णा नदी की सहायक नदी ये दिखेगा आपको भीमा, ठीक है, ज़्यादा नीचे चले गए, क्षमा चाहेंगे। ब्रह्मपुत्र की नायक सहायक नदी तीस्ता नदी, इससे पहले वाले वीडियो के बारे में वीडियो में आपको तीस्ता नदी का डिटेल बताया था मैंने, ठीक है। गोदावरी नदी, गोदावरी नदी की सहायक नदी इंद्रावती, थोड़ी देर पहले बताया, छत्तीस दक्षिण छत्तीसगढ़ की गंगा या जीवन रेखा, ठीक है। यमुना नदी की सहायक नदी चंबल नदी, इससे पहले वाले वीडियो में अच्छी तरीके से डिटेल दिया गया था इसका। तो क्या हो जाएगा इसका?
एक का चार दिख रहा है, दो जगह दिख रहा है, ठीक। ब्रह्मपुत्र नदी तीन, ठीक है, इसको गोदावरी नदी दो एक, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। झारखंड PSC में पूछा है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है? ठीक है, तो ये प्रश्न थोड़ा सा पेचीदा है, देखिए आइए देखिए, ठीक है। पार्वती नदी, लूनी नदी, माही नदी और जवाई नदी, ठीक है। कहाँ से निकलती है बोल रहा है आपका? मध्य प्रदेश से, तो याद रखिएगा माही नदी। आइए इसे देखते हैं, ठीक है। माही नदी जो है आपका मध्य प्रदेश से निकलती है। नक्शे में चले जाते हैं, ये रहा नक्शा, ठीक है, यहाँ दिखाई दे रहा है माही नदी, कहाँ चले गए, ये थोड़ा तिरछा कर दिया है इसको तो ये, लेकिन राजस्थान और गुजरात मध्य प्रदेश क्षेत्र वाला है, यहीं से निकलती है इस प्रकार, और खंबात की खाड़ी में ये गिरती है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। थोड़ा एडिटिंग में कभी-कभी ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। तो आप जो है जब भी पढ़ेंगे तो अपने पास नक्शा लेके और इस चीज़ को क्लियर करते हुए चलते रहेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कभी-कभी हो जाता है, ये हो गया, ठीक है, माही नदी के बारे में। उसके बाद है आपका क्वेश्चन 19, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर दीजिए, ठीक है। उद्गम क्षेत्र नदी, बिल्कुल अभी बताया मैंने, ब्रह्मगिरी नदी, कौन से नदी, सॉरी कौन से नदी का उद्गम स्थल है आपका? कावेरी नदी, बिल्कुल सही है, ठीक है। ये आपका झेलम नदी का है, वेरीनाग सोता, ठीक, जम्मू कश्मीर में। महाबलेश्वर कृष्णा नदी, बिल्कुल सही है। छोटा नागपुर का पठार, स्वर्ण रेखा नदी, तो क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार दिखाई दे रहा है, एक दो तीन चार, ये रहा आंसर इसका, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्न करना है। उद्गम स्थल हमें याद रखना अनिवार्य है, प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो कभी भारत का भूगोल पढ़ें तो नदियों के साथ उसका उद्गम स्थल भी साथ में जरूर पढ़िए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा अपने भ्रंश घाटी प्रवाह के लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, देखते हैं आइए। ये एक अपवादित प्रश्न है, यूपीपीएससी प्री 2019 में पूछा है। मैंने आपको पहले ही बताया कि दामोदर नदी ऐसी नदी है जो कि आपका पश्चिम में बहती है, जो कि हुगली नदी की सहायक नदी है और ये भ्रंश घाटियों में बहती है, ठीक है। ये एक अपवाद है, ये एक्सेप्शनल है, तो ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। हम तो याद करते हैं हमेशा माही, लूनी, नर्मदा, ताप्ती, ये सब याद करते हैं कि भ्रंश घाटियों में बहती हैं, तो लेकिन यहाँ याद रखना है आपको हमें दामोदर नदी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो प्रश्न ऐसे पूछे जा सकते हैं। प्रश्न जो है आज की परीक्षाओं में प्रश्न का कोई क्षेत्र नहीं है, तो प्रश्न जो है किस्म किस्म का प्रश्न करते रहो, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। Question question number twenty one, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ठीक है, आइए देखते हैं। अहमदाबाद साबरमती बिल्कुल सही है, लखनऊ गोमती नदी बिल्कुल सही है, भुवनेश्वर महानदी नहीं, ठीक है, उज्जैन क्षिप्रा नदी बिल्कुल सही है। तो तट एवं तट पे स्थित शहर हमें याद होना अनिवार्य है, इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। तो भुवनेश्वर महानदी के नहीं है स्थित तट पे, कटक है, क्या है? कटक, याद रखना है। तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू है, सुमेलित कीजिए, ये भी उसी प्रकार है, ठीक है। कटक अभी क्या बताया मैंने आपको, महानदी, सुमेलित कर देते हैं। लुधियाना सतलज नदी के किनारे है, बिल्कुल सुमेलित कर देते हैं। नासिक कहाँ है? नासिक आपका गोदावरी नदी, बिल्कुल सही। उज्जैन कहाँ है? क्षिप्रा नदी के, इसका आंसर लगा लेना, ठीक है, इस प्रकार से है। चलो बता देता हूँ, ठीक है। आइए, कटक तीन, तीन दिख रहा है, दो में दिख रहा है, ठीक। लुधियाना सतलज नदी मतलब कि आपका बी का फोर, बी का फोर, ये होगा इसका आंसर, ठीक है। स्क्रीन बड़ा होने की वजह से ना यहाँ से जो है बहुत आंख ऊपर नीचे करना पड़ रहा है। आप लोग बैठे हैं मोबाइल लेके तो मोबाइल में दिख जा रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है एक एक चीज़ को फोकस बना बना के देखना पड़ता है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, जबलपुर नर्मदा नदी, ठीक है जी। हैदराबाद कृष्णा नदी, यहाँ पर डाउट है, ठीक है। हैदराबाद को है आपका मूसी नदी, सॉरी हाँ सॉरी का है बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, याद रखिएगा ये जो है आपका मूसी नदी के तट पे कौन सा है आपका हैदराबाद, तो यही गलत होगा, ठीक है। हैदराबाद कोटा चंबल नदी बिल्कुल सही, नासिक गोदावरी नदी अभी तीन बार पढ़ लिए इसी को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो प्रश्नानुसार जो है वाराणसी, पटना, इलाहाबाद, कानपुर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर पहले वीडियो में बताया था, चमड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के बीच स्थित है? ओके, ठीक है, नर्मदा एवं ताप्ती नदी, नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में है आपका सतपुड़ा रेंज, ठीक है। तो इस प्रकार से दिमाग नक्शे में पहुंचाता हूं मैं, नक्शे में पहुंचाया तो मेरे को याद आ गया कि नर्मदा ऊपर बहती, ताप्ती नीचे बहती। आइए नक्शे में दिखाता हूँ आप लोग <clears throat> कहाँ है नक्शा, ये रहा नक्शा, ठीक, इसको कर देते हैं क्लियर। ये रहा नर्मदा और ये रहा ताप्ती और ये सतपुड़ा के घने जंगल, बड़े अनमने जंगल। आइए <laughs> ठीक है, इस प्रकार से आराम से एंजॉय करते हुए पढ़िए। तो हो गया क्या पच्चीस क्वेश्चन, ठीक है। अब आइए जो लास्ट सेशन में पूछा गया था प्रश्न, उसका उत्तर बता दूं मैं आप लोग को। सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए उस हैं उसका उपयोग करते हुए उत्तर चुनिए, ठीक है। बिष्ट दोआब, देखिए बिष्ट दोआब क्या है आपका, ब्यास तथा सतलज नदी, ठीक है। उसके बाद आपका बारी दोआब, बारी दोआब क्या होगा आपका? रावी तथा व्यास नदी, है ना। रचना दोआब क्या है आपका? चिनाब तथा, हाँ चिनाब तथा, सॉरी रावी तथा चिनाब, ठीक है। तो इस प्रकार से ये आंसर होगा इसका। बोला ना यहाँ से फोकस करना थोड़ा सा कठिन होता है, ठीक है। और ऊपर से ये जो है फॉन्ट इधर उधर कर दिया है तो आधा समझने में समस्या हो रहा है। तो इसे आप सुमेलित करके बेहतर तरीके से बनाइएगा। मैं इसको क्या कर देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर यह होगा। बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ये <clears throat> ये रहा आपका आज का प्रश्न, ध्यान से इसे बनाना है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। आशा करता हूँ आप अपनी तैयारी बेहतर और ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद।